हालो दोस्तों MRSE Technician में फिर से एक नए वीडियो के साथ आपका दोस्त अधरादम आजकर हमारा वीडियो है इस वीडियो में हम जानेगे कि आरेच क्या है आरेच कैसे निकाला जाता है आरेच को कैसे मेंटेन करते हैं इसके पहले वाले वीडियो में हम अल्रडी एक बतायत है आरेच को निकालने के लिए हमारे पास वेट वर्ड टंप्रेचर और ड्राइबर टंप्रेचर चाहिए जो इड्मोस्फेर का हम रूलेगे उसके बाद उसके जरी हम आरेच निकाल सकते हैं वह पांसाथ मेंट का वीडियो है उसको आप जरूर देखेंगे तो आप आरेच लिए कुलबर बनाइब जैसे कि आप जानते हैं गर्मी का टाइम पर आरे से रहता है हुआ विंटर का टाइम दिफेरेंस मिलेगा तो हम इसके बारे मैं एकर करके जानेंगे बहुत साइब उनसे पूछ रहे हैं कि सर्ट रिलेटर आप एक विडियो बनाएए जो वोटे देखें लेकिन बोलते हैं कि लिए हो पार रहा है यह समझ में नहीं आ वीडियो तो हो सकता है बेए थोड़ा लंबा हो जाएगा पंदर लिस्टनेट का भी वीडियो हो जाए लेकिन यह अगर आप देख लेता है तो फिर दूसरा वीडियो जरूत नहीं है और बहुत ही मैंने बारी किसी इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि किस तरह से आप पारेस निकाल सकते हैं कैसे इसको कंट्रोल कर सकते हैं तो आप वीडियो के साथ बने रहे यह थोड़ा वीडियो लंबा है लेकिन आप देखें सुरू से लाश्ट तक तभी जागर कि आप क्लियर समझ में आप आएगा इसके बारे में नहीं तो नहीं आप आएगा इसका पांच दिन साथ दिन क्लास चलता है जब इसका कहीं आप इन्शूट में पढ़ाई करेंगे तो हम आप उसको पंदरा मिंट के अंदर आपको संधाने कोसिस कर रहे हैं तो थोड़ा सा तो यह रहेगा तो चले फिर आप वीडियो साथ बने रहें लेकिन वह आपको पांच साथ दिन का जो कलास में आप नहीं सिखे होंगे आई फोब कि आप यह दस बंदा मिंट का वीडियो देख करके आप किलियर आपको हो जाएगा हम आपको पहले बताया थे कि AC और HVAC में डिफरेंस क्या है देखिए HVAC में हम बहुत सारा कुछ कंट्रोल करते हैं जैसा कि हम में आरेच भी कंट्रोल करना पड़ता है जो कि एर कंट्रोल करना पड़ता है तो हैसे सिस्टम में बहुत सारा कुछ कंट्रोल करते हैं तो आरेच यह बना दिये हैं कि आ अब्यार कि मिलेगा शवर नब्धिर या इटिंग्टिर लगा हुआ रगा होग होग है एक cushion कि बना Tiia है आपको समझने क्लिए rua जाए आप सामने एक ही कुछ करनों कशाक्र मुद्ध चाह नीतनिक देखाते ही यहां पर आपको दिखाते हैं कि how to control R.H. of the room R.H. मतलब relative humidity तो relative humidity को हम कैसे control करते हैं तो इसके लिए तीन तरीका से control किया जाता है R.H. can control by the flowing waste तो first क्या है control and dehumidification यह हमारा summer के time जो है यह process किया जाता है तीन process है हमारा cooling and dehumidification यह summer के time है cooling and dehumidification and reheating यह हमारा किस time में monsoon के time होता है यह process हमारा monsoon के time होता है और third हमारा heating and humidification यह हमारा winter के time होता है तीनो के time देखिए जो है R.H. का भेलू जो है difference आपको मिल रहा है summer के time हम भेले ले लिए है accurate हाल जगह का location के हिसाब से change मिलेगा यहां पर देखिए आप जो RS निखालने के लिए क्या है तक पर किरिया तो RS के वीडियो आप देखने में तो क्यों ही लेकिन आप सिधा समझें कि अगर weight bulb और driver temperature जो है वो दोनों अगर कम रहता है दोनों का बीच का difference है तो इसको क्या है कि इसका बीच के आरेश यहां पर 70% समझें दीखा रहा है यह पुरेट नहीं होगा तोड़ा नीश्वी सूपर नीचर होगा लेकिन हमारा RS ज्यादा दीखा रहा है यही बीच का यहां पर difference बहुत ज्यादा रहता है माले यहां 44 टीओ है यहां पर 23 टीओ के आसपास हमारा जो है वेट अफर टम्ट्रिचर मेंगा तब जाकर के हमारा 20% आरेश हमारा दीखा रहा है तो जीतना ज्यादा difference मिलेगा, उतना ज्यादा RS हमको कम मिलेगा और जितना ज्यादा कम difference मिलेगा इसमें तो हमारा आरेच उतना ज्यादा मिलेगा तो बस यह चीज़ को माइंड में रखे अब आखी एक एक आख को हम समझा रहे हैं अब क्या है कि एर कंडिशन सिस्टम में आरेच कितना रखना चाहिए कितना आरेच रहेगा तो आपनी comfort फील करेगा तो आरेच कमफर्ट फील कराने के लिए लिमन को हमें 50-60% आरेच की जरुत परती है अगर 50-60% अगर आरेच है तो हम comfort फील करेंगे उसमें अच्छा फील कर फील चैंडरेच है सिधा हम आरेच को जानते है आ्रेच क्या है आरेच जो है है एट्मोस्फएर यालिफ बाहर कस्लिया अपना चाहिअ कु कीतना पर वातर फेपर की है उसको हम अगरी ःत्व हवाट बातर हचतना तो अभी नॉर्मली इंसान कंफर्ट फिल करता है उसको आप अगर जारा डाउन रहेगा तो भी मुश्किल है तो जब जादा डाउन रहेगा तो क्या प्राउब्लम होता है तो वह हम आप एक करके बताएं तो फर्स्ट क्या है को हिलीन डी इमिली फिकेश इसमें क्या होता है समर के टांट के के हमारा आडजा बहुत इस टांव आप दिए मंट यह हमकों कि हवा में जो है ठीक है कितना पॉचंट कर सेता है 100 तो 20 परशंट बहुत कम है किसी भी चीज से पानी सिलेगा हमारा बोडी खता है रॉशोंक हो और अध करता है तो लेकिन denam मैं कुरॐ 20 तो आंभी-टेशन करता है थिछdr धूसीं से पानी से दीट हमारे हमारे भास करता है समर भो या हमारा मॉंसून हो किसी भी टाम हमको एक ही परना पर तो फस्त ऑफोरा आप तरह देखिए हैं मुझा देख्यार कमसी सभी नजिए है इसमें क्या है कि हमारा पुलिंग वाइल लगा दिए हैं इधर में अपना जो है यह सिक्षर जो भी फिल्टर फिल्टर है यह इधर से रेटर नेयर आ रहा है यह हमारा प्रट के जरी यह हमारा रिटर नेयर आ रहा है और इस तरह से यह होते हुए आगे रूम में जा रहा है यह सफलाई है तो हमारा आजमान लीजे डर्मी के टाइम में टमपरचर कितना मिल रहा है 44 जैसा कि हम पर पर बेलू दिखाया है 44 दिगे टाहमारा 44 दिगिर मॉल लिछे मिलो बात में यह डाउन हो जयता है कर चुह energy ब्रुम में Mizz can अब chi एक कंडिशन बूस ने Israelites फे फूरिट यू एम फन ईयश गे आया देस तो हम ये इस तरह से करते हैं है एर पूरा से चुरेटेड हो जाए मतलब अपना वह 100% आरेच का कंडिशन में आजा जिसके लिए हमको यहां ड्रेन लगाते हैं तो हम यह जो है इसके अंदर टाच होने का बाद अब इन कर रहा है और खोटी खोटीव के आसपस हमारे टम्रेचर अब हमारा जो एर है वह 100% से चुरेशन होने का पॉजिशन में जाएगा तो उस पूजिशन में क्या होता है कि यहां पर जो है मतलब थोड़ा पानी जो है कंडेंस होने लगता है जो ड्रेन लाइन के जरी निकलता है अब उसके बाद जो है यह जो बाहर निकलता है तो हांडर परसेंट तो नहीं लेकिन असपास जो है और इस में तबदिल हो जाता है अब यहां 12-13 degree centigrade जो है जो भी एयर निकला ठीक है अब इस ड्रेक्ट के जर्में इधार आया फिर आने के बाद रूम में पूरा एडिया बड़ा है तो वहां पर तंपरेचर माले के ग्रिल पास तंपरेचर माले 15 degree centigrade आपको मिल रहा है असी रूम में खैला तो उस हिसाफ सा 80% जो आरेच है तो वह जैसे ही उसको क्या कहते हैं heating area मिलेगा थोड़ा heat मिलेगा तो उसका भी temperature परसंटेज है थोड़ा सा डाउन होएगा अब उसमें जब heat मिलेगा तो जो मौईचर ज्यादा था तो थोड़ा heat होने के बाद फैलेगा अपना 80% माली के यहां पे पूरा क बाद जो है 100% saturated होने के बाद 80% हमारा आरेच निकला 80% निकलते हुए जैसे जैसे उसको heat मिलेगा माली यह सपेस में तो उस हिसाब से फिर आरेच बढ़ता है तो हमको 50-60% वह सेटिंग किया रहता है तो आपको सिर्फ मैं प्रोसेस बता रहा हूं आप जितना सेटिंग कर प्रदें यह सिस्टम में उस हिसाब से उतना वह मिन्टेन होता है जुरत के हिसाब से कितना temperature मिन्टेन करना उसको उस हिसाब से मिन्टेन होता है फिर हमारा 50-60% आरेच मिल जाता है ठीक है तो यह हमारा हो गया first option cooling and dehumidification का यह प्रोसेस हो गया अभी हमारा second option है cooling and dehumidification and reheating ठीक है अभी यह मौनसून का time temperature है तो मौनसून का time क्या होता है कि हमारा ambient जो है एर में surrounding area temperature जो भी है उसमें हमको 60% आरेच मिलता है लेकिन क्या है कि हमको cooling or down करना है ठीक है तो हमारा 35 तीवी माले सेंटिग्रेट cooling बहुत से हमारा touch कराया और touch कराने के बाद वह तो down हो गया temperature down हो गया लेकिन हमारा आरेच आरेडी रूम में हमारा 60% है कि बाहर का temperature 60% है अपना ambient temperature तो जैसे ही आप क्या कहते है अब हमारा यहां पर क्या होगा कि आरेच बहुत ज्यादा हो जाएगा तो आरेच ज्यादा होने से प्रॉब्लम है आरेच हमको ज्यादा रखना भी नहीं है और पूरा ज्यादा अपना यह प्रॉब्लम आएगा ठीक है आरेच ज्यादा होने के बाद तो अब हमको क्या करना पड़ता है यहां पे एक heater लगाया रगता है अब जब हम पूलिंग कराने के बाद इसको क्या करते हैं सब कंटेंशने के बाद यह 80% हमारा क्या हो गया अब उप्रेस इर बच रहा है है आव इसके बाद हम इसको क्या करते हैं कि ि्ध बढ़ जाता है अभी हम यहां से थोड़ा टमप्रेचर बढ़ाएंगे बढ़ाने के बाद भी हम उसी साथ सेटिंग करते हैं कि हमारा 50-60% मेंटेन हो जाए अब उसके बाद यहां से थोड़ा हीटिंग करके जब अंदर आता है तो उसमें लगभब कुछ परसेंट रहता है अब उसके बाद रूम में आता है तो यह दोनों फिर आपको सम्मील करके फिर हमारा 50-60% हमारा मेंटेन हो जाता है लेकिन वापिस रहीटिंग करने के बाद नहीं करेंगे तो डायक्त अगर हम इसको सेंट करेंगे एर कंडिशी रूम में तो हमारा रह बहुत जादा हो जा है मेंटेन को टमपरेचर अब हमारा हमारा है हीटिंग एंड हमुटिफिकेशन हमारा विंटर के टायम होता है ठीक है ऑल्रेदी हमारा जो टमपरेचर है वह बाहर का बहुत कम मिलता है जैसे 7.2 cm के संथिंग हम बता है आप टिक भेल ले रहे हैं कम जालब होते रहता है करेगा हमको किसी की टायम हो हम जब एर कंडिशन सिस्टम लगाए है तो उसको हमको परफेक्ट आरेच एंड टमपरेचर वह हमको बराबर देना होगा तो 7.2 डिए संटीगर तो इस टायम हमारा क्या काम होता है एक और हम बना है एक अलग अलग पार्ट्स का सिस्टम बना अप्लोड किया हुआ है यह हमारा हीटर या हीटिंग पाल को यूज करते हैं जब हमको अप्यों करना पड़ता है जैसे यहां पर हम एक उधारत यह हीटर का उसी तरह से यहां पर हीटर या इसको हीट क्वाइल जो है हाट वाटर को भी हम करा सकते हैं ठीक है अब देखें कि यहां पर हीटर का काम है विंटर के टाइम में हमारा हीट करेंगे तो उसके बाद क्या होगा कि इसका टमपरेचर तो हाई हो जाएगा इसका टमपरेचर हाई हो जाएगा हाई होने के बाद जो है विंटर के टाइम हमारा है सेवेंटी परसेंट क्या करते हैं आरेज है त हमारा जो हई होने के बार जो है जो ब्राइब वेडवर्ड अबसे फिर्म बहुत जादा बढ़ जाएगा वंऔर दोनों को भी जितना डिवंस कम रहेंगा कॉत न जो है और आ सोες प्राइब जो है और अवेरे यह है और यह रहेगा यह नज दोनों नजदीक दोनों में अधिक इसके तक अगया आगया अब उसके बाद क्या होगा उस सिट्विशन में हमारा आरेंच बहुत ज्यादा डाउंड हो जाएगा यह जो हमारा आरेश है पूरा नीचे आ जाएगा हिटिंग होने वाद उसके अंदर से जो है मोईस्ट्र होगे खतम होता है आपको नोर्मली मालूम है कि उसके हीटिंग करेंगे तो मोईस्ट्र हमारा जाएगा तो अभी जब रूम में आप हीट करके शिफ देंगे तो वहां प्लशक्राव फिर मों सोहने लगा इसके लिए हमको क्या करते हैं कि पूरा हेटिन करने के बाद यसके बाद हम विदिए इसके लिए एक steam भी रहता है अपना वाटर भी रहता है इस beth कुलिंग और रहता है उसको हुटिफायर लगा रहता है पानी क्या इस प्रे कराये जाता हैだけ चांगा बीच में इसका बीचा स्क्रालिक में इसा रहत है क्या रहता है तो इते हए हीमारे। तो यह हमारा हमिदिफायर पाणी के एसप्रे करता है यह सब आपको कुछ करने जब नहीं है यह सब ओर राधी सेटिंग रहता है आप जितना पर सेट कर देंगे वह अपने हिसाफ से काम करेंगा तो बस आपको बता रहें कि क्या प्रोसेस होता है जरोत के हिसाफ जितना रिप्वाइड है उतना पानी को एस्प्रे कराता है तो बात में फिर हमारा अपना टमपरेचर है एर का और उसके बाद यह हमिडिफायर को दोने मिक्स करके रूम में जाता है तो हमारा रह केता मिलता है 50-60% हमारा रह मिल लियाता है यह था पूरा सब्सक्राइशन और आपको क्लियर हो गया होगा और पहुत कम टाइम में इतना सारा कुछ सम्झाना पड़ता है सब को बहुत लंबा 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 टोपिक चलता है लेकिन फिर भी देखिए आपसे क्लाइंड जादा से जादा क्या पूशेगा कि आरे चो कैसे में करते है आरे च क्या है तो आरे सक बारे में अपको बता जीए कि वह क्या है आरे जहामारा जो इंडियेंट टंप्रेशर में येतना क्वांटिटी फेपर का क्वांटिटी जी तरह पाय जाता है उसको आरे सब्सक्राइब कितना रखना चाहिए 50-60 परसंट उसके लिए आप क्या क् सब्सक्राइब करें और इस तरह का यहीं जरूँन के लिए अपने दोस्तों तो पहूंचाए उन्हें इसका फायदा पहूंचे रहें चले आपको अगर हमारे वीडियो अच्छा लगा को लाइक जिछ बूंचे और और कमेंट में में की सी टोपिक पर पहला करीं तो चले